Welcome दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम करेंगे भारतीय राज्यव्यवस्था से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और काफ़ी बार एग्जामों में आ चुके हैं और आगे भी आने की पूरी संभावना है। यही क्वेश्चन अगर आपके एग्ज़ाम में राज्यव्यवस्था से लेकर क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो इन्हीं क्वेश्चनों में से क्वेश्चन आएंगे, श्योरली ये बात मैं आपको कहना चाहता हूँ। और एक और बात मैं आपको कहना चाहता हूँ कि जो भी नए यूज़र हैं हमारे चैनल पर, वो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम इस चैनल पर गवर्नमेंट एग्ज़ाम से रिलेटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चन डालते हैं जो कि आपकी तैयारी कराने में बहुत ही फ़ायदेमंद होंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक, जो कि भारतीय राज्यव्यवस्था से लेकर है। करते हैं आज हम हमारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन, और चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है कि रेगुलेटिंग एक्ट पारित कब किया गया? जो रेगुलेट एक्ट था वो पारित कब किया गया? सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में ये पारित किया गया। और हमारा अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान को अपनाया गया, किस द्वारा भारतीय संविधान को अपनाया गया था? एक संविधान सभा बनी थी, उस द्वारा भारतीय संविधान को अपनाया था। हमारा अगला क्वेश्चन है, थर्ड क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान किसके द्वारा स्वीकृत है? भारतीय संविधान जो भारतीय जनता द्वारा स्वीकृत है। भारतीय संघवाद को किसने सहकारी संघवाद कहा? भारतीय संघवाद को सहकारी संघवाद कहा था जे जी एस टी ने, जो एक ब्रिटिश नागरिक था जी एस टी, उसने भारतीय संघवाद को सहकारी संघवाद कहा था। हमारा पांचवा क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया किस देश के संविधान से प्रभावित है? भारतीय संविधान में संशोधन हर वर्ष लगभग होते रहते हैं। जो संविधान की कमेटी होती है, जो भारतीय संविधान की एक सभा है, कमेटी है, उस द्वारा कई कानूनों में, कई अनुच्छेदों में संशोधन होते हैं राज्यसभा में और लोकसभा में पास होकर। कोई भी कानून पारित होता है राज्यसभा में, लोकसभा में, तो संशोधन होता है विधान संविधान में। तो ये किस देश से लिया गया था? ये अनुच्छेद किस देश से लिया गया था? दक्षिणी अफ्रीका के संविधान से ये अनुच्छेद लिया गया था कि हम हमारे भारतीय संविधान में संशोधन कर सकते हैं।
हमारा छठवां क्वेश्चन है कि संविधान के किस भाग में अस्थायी, संक्रमणकालीन और विशेष उपबंधों का प्रावधान है? किस भाग में अस्थायी, संक्रमणकालीन और विशेष उपबंधों का प्रावधान है? वो भाग है हमारे संविधान का इक्कीसवां भाग, जिसमें अस्थायी और विशेष उपबंधों का प्रावधान है। हमारा सातवां क्वेश्चन है कि भारतीय वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और लगभग हर ही एग्जाम में ये क्वेश्चन आ जाता है। जो भी गवर्नमेंट एग्जाम होते हैं लगभग हर एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है कि भारतीय संविधान में जो आज का भारतीय संविधान है, जो वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं, तो बारह अनुसूचियां हैं भारतीय संविधान में। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको याद कर लीजिए। हमारा आठवां क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख किया गया है? जो राज्य के नीति निर्देशक, जो नीति बनाने के निर्देश होते हैं, उनके तत्वों का उल्लेख किया गया है, वो अनुच्छेद छत्तीस और अनुच्छेद इक्यावन में किया गया, छत्तीस से इक्यावन अनुच्छेद में किया गया है। राज्य पुनर्गठन अधिनियम कब पारित किया गया? जो हमारे संविधान में है कि राज्य पुनर्गठन अधिनियम वो कब पारित किया गया? उन्नीस सौ छप्पन को पारित किया गया था, हमारे देश के आज़ाद होने से बाद उन्नीस सौ छप्पन में पारित किया गया था। भारतीय भारतीय नागरिकता नहीं प्राप्त की जा सकती भारतीय बैंक में धन जमा करके। एक भारतीय अगर नागरिकता प्राप्त करनी है किसी विदेशी नागरिक ने, तो एक बैंक में धन जमा करके नहीं वो प्राप्त की जा सकती। उसके लिए जो डॉक्यूमेंट कार्रवाई होगी वो करनी होगी, उसके लिए हमें अपनी रेजिडेंस बनवाने होंगे यहाँ पर, तभी हमें भारतीय नागरिकता मिल सकती है। भारतीय संविधान में परिदत्त मूलभूत अधिकारों को निलंबित करने वाली सत्ता कौन सी है? जो भारतीय संविधान में परिदत्त मूलभूत के अधिकारों को भी निलंबित करने वाली सत्ता है वो राष्ट्रपति द्वारा ये की जा सकती है। हमारा बारहवां क्वेश्चन है कि बाईसवें संविधान संशोधन के दस आचार आदर्शों को किस नाम से जाना जाता है? जो बाईसवां सॉरी बयालीसवां बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था उसमें दस आचार आदर्शों को किस नाम से जाना जाता है? हमारे मौलिक कर्तव्यों से जाना जाता है, जो भी मौलिक कर्तव्य हैं हमारे। हमारा तेरहवां क्वेश्चन है कि समान न्याय और निःशुल्क विधि सहायता का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? जो समान न्याय है अपना और निःशुल्क विधि सहायता का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद उनतालीस ए में है ये प्रावधान।
हमारा चौदहवां क्वेश्चन है कि संसद का निम्न सदन एवं उच्च सदन है, और जो संसद का जो निम्न सदन है वो है लोकसभा, और जो है उच्च सदन वो है राज्यसभा। इस बात को आप याद कर लें कि जो निम्न सदन है और उच्च सदन है वो लोकसभा एवं राज्यसभा है। और भारत के राष्ट्रपति का चुनाव कितने वर्षों के लिए होता है? भारतीय राष्ट्रपति का जो टाइम है वो पाँच वर्ष है और पाँच वर्ष बाद राष्ट्रपति चुनाव होता है। उपराष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है? कि उपराष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है? तो अप्रत्यक्ष रूप से होता है उपराष्ट्रपति का निर्वाचन। कौन सी लोकसभा के चुनाव चार चरणों में संपन्न होते हैं? तो वो चौदहवीं लोकसभा है जिसके चुनाव चार चरणों में संपन्न होते हैं। हमारा अठारहवां क्वेश्चन है कि संसद के किसी भी सदन के दो सत्रों के बीच अंतराल किससे अधिक नहीं होना चाहिए। जो संसद के हमारे कोई विशेष सत्र होता है, बजट सत्र होता है और कई प्रकार के सत्र होते हैं जिसमें बिल पास होते हैं, कार संसद की कार्रवाई होती है। तो दो जो दो सत्र होते हैं उनके बीच का टाइम छः महीने से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। छः महीने के अंदर अंदर हमारे एक एक सत्र खत्म होने के बाद छः महीने के अंदर अंदर दूसरा सत्र भी संसद को बुलाना पड़ता है अपना। हमारा उन्नीसवां क्वेश्चन है कि मंत्री प्रति परिषद की व्यक्तिगत रूप से उत्तरदायी होता है। मंत्री जो परिषद है व्यक्तिगत रूप से उत्तरदायी होता है, वो राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है। राष्ट्रपति कोई भी क्वेश्चन उनको पुट कर सकता है, जवाब मांग सकता है किसी भी क्वेश्चन का, तो वो उसका उत्तर देना होगा मंत्री परिषद को व्यक्तिगत रूप से। भारत में शक्तियों का प्रमुख उभरता केंद्र है। जो भारतीयों में शक्तियों का प्रमुख उभरता उभरता केंद्र है वो है प्रधानमंत्री। हमारा इक्कीसवां क्वेश्चन है कि लोकसभा के अध्यक्ष का चुनाव किया जाता है। जो लोकसभा का अध्यक्ष होता है, स्पीकर होता है, अध्यक्ष होता है, उसका चुनाव किया जाता है। देखो, उसका चुनाव लोकसभा के सदस्य द्वारा किया जाता है। लोकसभा के सदस्यों की संसद के अंदर ही वोटिंग होती है, जिसको भी दो तिहाई बहुमत प्राप्त हो जाता है, जिसको भी ज़्यादा बहुमत प्राप्त हो जाता है, वो लोकसभा के अध्यक्ष बन जाते हैं। ज़्यादातर इसमें क्या होता है कि जो पार्टी सत्ता में होती है, क्योंकि उस ऑटोमेटिक उसके मेंबर ज़्यादा होंगे, तो लगभग हम मान सकते हैं कि सत्ता में आई हुई पार्टी का ही लोकसभा का अध्यक्ष अमूमन होता है, पर होता है कि लोकसभा के सदस्यों की वोटिंग द्वारा। और हमारा बाईसवां क्वेश्चन है कि संयुक्त प्रवर समिति में कितने सदस्य हैं? जो संयुक्त प्रवर समिति है उसमें कितने सदस्य हैं? पैंतालीस सदस्य हैं। हमारा तेईसवां क्वेश्चन है कि वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त कितने न्यायाधीश प्रावधान किए गए हैं? एक तो सर्वोच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश होता है, उसके अतिरिक्त कितने न्यायाधीश हैं? तीस न्यायाधीश होते हैं हमारे सर्वोच्च न्यायालय दिल्ली में न्यायालय में। एक सर्वोच्च, एक तो मुख्य न्यायाधीश हो गया और अतिरिक्त तीस और होते हैं कम से कम हमारे सर्वोच्च न्यायालय में। और छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? जो छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय है वो बिलासपुर में स्थित है, छत्तीसगढ़ बिलासपुर में स्थित है। हमारा पच्चीसवां क्वेश्चन है कि राज्यपाल में किसका प्रतिनिधित्व होता है? राज्यपाल राज्य में किसका प्रतिनिधित्व होता है? तो राष्ट्रपति का प्रतिनिधित्व होगा। राज्यपाल राज्य में किसका प्रतिनिधित्व होता है? तो राष्ट्रपति का प्रतिनिधित्व होगा वो। ये थे हमारे मोस्ट इंपोर्टेंट पच्चीस क्वेश्चन। इनका आप एक नोट्स बना लीजिए, कॉपी पे उतार के नोट्स बना लीजिए, इन क्वेश्चनों को बारी बारी से याद कर लीजिए, क्योंकि बहुत ही सिलेक्टेड क्वेश्चन है ये सभी एग्जामों को मद्देनज़र रखकर, खासकर एचएससी के लिए, क्योंकि हमारे एचएससी में आ, करीब एक दो क्वेश्चन राज्यव्यवस्था से लेकर जरूर आता है, राजनीति से रिलेटेड जरूर आता है, तो उस इसी में से ही आ जाएंगे श्योरली। और एक एक वीडियो मैं और बनाऊंगा राज्यव्यवस्था से लेकर क्वेश्चनों की, तो कृपया हमारी वीडियो के नोट्स बनाते रहिए, जिससे आपको बाद में भी याद करने की इसको ज़रूरत पड़ेगी तो आप याद कर सकते हो और वीडियो भी दोबारा देख सकते हो आप। तो धन्यवाद।